इस वीडियो में हम प्रमुख संविदावादी विचारक जीन जैक्स रूसो के बारे में डिस्कस करेंगे। जैसा कि हमारे जो पिछले वीडियो थे, उन वीडियो में हमने देखा था कि हॉब्स लॉक जो हैं, वो एक प्रकार से संविदावादी विचारक हैं और उन्होंने सामाजिक समझौते के माध्यम से राज्य की उत्पत्ति मानी है। और उसी क्रम में तीसरे जो हमारे प्रमुख विचारक हैं, संविदावादी विचारक, वो रूसो हैं। तो आज के इस वीडियो में हम रूसो की प्रमुख रचनाएँ, रूसो के मानव स्वभाव संबंधी विचार, रूसो के सामाजिक समझौते के संबंध में विचार, रूसो की प्राकृतिक अवस्था, रूसो के संप्रभुता के संबंध में या संप्रभु के संबंध में विचार, रूसो की सामान्य इच्छा, उसकी विशेषताएँ, सामान्य इच्छा और बहुमत में क्या अंतर है, इन सब के बारे में आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। रूसो का जन्म 1712 में हुआ और उनकी मृत्यु है वो 1778 में हुई। यदि हम रूसो की प्रमुख रचनाओं और किताबों की यदि हम बात करें तो इसमें हम देखते हैं कि कला और विज्ञान के नैतिक प्रभाव पर एक निबंध, दूसरी जो सबसे महत्वपूर्ण पुस्तक है वो कला एवं विज्ञान पर निबंध, तीसरी जो पुस्तक है वो है व्यक्तियों के बीच असमानता का उद्भव एवं आधार पर एक निबंध, राजनीतिक अर्थशास्त्र का परिचय, तो कॉन्ट्रैक्ट जो सत्रह सौ बासठ में प्रकाशित हुई सबसे महत्वपूर्ण पुस्तक है, द इमाइल ये भी सत्रह सौ बासठ में प्रकाशित हुई, आत्मालोचन आत्मचरित्र जो इसकी मृत्यु के बाद में सत्रह सौ नवासी में प्रकाशित हुई, द डायलॉग संवाद जो जीवन के अंतिम वर्षों में प्रकाशित हुई। तो ये रूसो की प्रसिद्ध रचनाएँ थी। रचनाओं में सबसे महत्वपूर्ण जो कृति या जो रचना थी वो थी सोशल कॉन्ट्रैक्ट, जिसको हम हिंदी में सामाजिक समझौता के नाम से जानते हैं। इसी पुस्तक में उन्होंने सामाजिक समझौता संबंधी जो सिद्धांत हैं वो प्रस्तुत किए हैं। यदि हम कुछ इम्पोर्टेंट कोटेशन की बात करें जो रूसो से संबंधित हैं, तो उन महत्वपूर्ण कथनों में सबसे महत्वपूर्ण जो कथन है रूसो का वो ये है कि मनुष्य है वो स्वतंत्र पैदा होता है लेकिन वह सर्वत्र बंधनों में जकड़ा हुआ रहता है। ये रूसो का प्रसिद्ध कोटेशन है। बैक टू नेचर, प्रकृति की ओर लौटो, ये रूसो का प्रसिद्ध कथन है। हमें हमारा भोलापन, अज्ञानता, गरीबी पुनः लौटा दो, ये भी रूसो का महत्वपूर्ण कथन है।
रूसो का जो सामाजिक समझौता, जो सिद्धांत रूसो ने दिया है, वो अपनी प्रसिद्ध पुस्तक सोशल कॉन्ट्रैक्ट है, उसमें दिया है। अब देखिए, बात करें रूसो के सामाजिक समझौता सिद्धांत की तो मैंने आपको बताया है कि रूसो ने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक द सोशल कॉन्ट्रैक्ट यानी सामाजिक समझौता जो सत्रह सौ बासठ में प्रकाशित हुई, इसके अंतर्गत सामाजिक समझौता सिद्धांत है, वो प्रस्तुत किया है। अब देखिए, इसके अंतर्गत सबसे पहले रूसो ने मानव का स्वभाव बतलाया है कि मनुष्य का जो स्वभाव कैसा होता है। तो इसके अंतर्गत रूसो ने ये बतलाने का प्रयास किया है कि जो प्राकृतिक मनुष्य था उसका स्वभाव निष्पात, निर्दोष, चिंता रहित और स्वाभाविक रूप से अच्छा बतलाते हुए उसने उस मनुष्य को उदात्त वंचर की संज्ञा दी है। तो एक प्रकार से यदि ये माने तो रूसो ने जो प्राकृतिक अवस्था का जो मनुष्य का जो स्वभाव था उसके अंतर्गत एक, एक निष्पाप, निर्दोष, चिंता रहित और स्वाभाविक रूप से अच्छा बतलाया है। रूसो के अनुसार प्राकृतिक अवस्था कैसी थी? तो रूसो ने प्राकृतिक अवस्था का वर्णन करते हुए स्पष्ट लिखा है कि एक आदर्श बर्बर अवस्था थी प्राकृतिक अवस्था जो है। मनुष्य प्राकृतिक अवस्था में जंगली पशुओं की भांति विचरण करता था, कंद फल फूल खाकर अपना जीवन व्यतीत करता था। इस अवस्था में निजी संपत्ति का अभाव था, न निजी परिवार थे, न कोई तेरे मेरे की भावना थी, पूर्णतया आनंदमयी अवस्था विद्यमान थी। तो इस प्रकार की प्राकृतिक अवस्था का चित्रण रूसो ने इसमें किया है। तो जब इस प्रकार की प्राकृतिक अवस्था तो उसमें फिर सामाजिक समझौते की आवश्यकता क्यों पड़ी? तो इसके अंतर्गत रूसो वो ये बताने का प्रयास करते हैं कि कालांतर में धीरे धीरे सभ्यता और विज्ञान का आविष्कार हुआ, अग्नि का आविष्कार हुआ, लोगों ने पशुपालन प्रारंभ किया, एक स्थायी जगह पर निवास करने लगे। कुछ चतुर लोगों ने भूमि के एक टुकड़े को घेर कर या उसको बंदी करके टुकड़े, भूमि के टुकड़े की बाड़बंदी करके एक प्रकार से अन्य लोगों से यह कहा कि यह भूमि उनकी है, और अन्य लोगों ने अज्ञानतावश या भोलेपन के कारण उनके अर्थात संपत्ति सब किया और तेरे मेरे की भावना प्रारंभ हो गई। इस प्रकार प्राकृतिक अवस्था की जो स्वतंत्रता है वो परतंत्रता में बदल गई। कहने का अर्थ ये है कि प्राकृतिक अवस्था का जो मनुष्य है वो अच्छा मनुष्य था, उसको उदात्त वंचर की संज्ञा दी है। वो आराम से कंद फल फूल खाकर अपना जीवन व्यतीत करता था। लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ कि अग्नि का आविष्कार हुआ, लोगों ने पशुपालन प्रारंभ किया, एक जगह पर एकत्रित रहने लगे। आग के आविष्कार होने से लोगों ने पशु पालना प्रारंभ किया, खेती करना प्रारंभ किया और धीरे धीरे कुछ जो चतुर लोग थे उन्होंने एक भूमि के छोटे से टुकड़े के ऊपर कब्जा कर लिया, उसकी एक प्रकार से बाड़ेबंदी कर ली और उसको अन्य लोगों को कहा कि ये भूमि उनकी है। अन्य लोगों ने अपने अज्ञानता या भोलापन के कारण उनके ऊपर विश्वास कर लिया और समाज में दूसरे लोगों ने भी इसी प्रकार का व्यवहार या बर्ताव करना प्रारंभ कर दिया। तो इस प्रकार जब संपत्ति संबंधी जो सर्प है उसने जब समाज में प्रवेश किया तो जो स्वतंत्रता है प्राकृतिक अवस्था की वो परतंत्रता में बदल गई। तो इस प्रकार हम ये कह सकते हैं कि ये सामाजिक समझौते का जो कारण है वो संपत्ति संबंधी जो सर्प है जिसने समाज में प्रवेश किया वो बना। अब देखिए सामाजिक समझौते का स्वरूप कैसा है, यानी सामाजिक समझौता है वो किस प्रकार हुआ। तो इस प्रकार की अवस्था से छुटकारा पाने के लिए, यानी जो समाज में तेरे मेरे की भावना जो प्रारंभ हुई, लड़ाई झगड़े जो प्रारंभ हुए, उससे छुटकारा पाने के लिए लोग एक जगह पर एकत्रित होते हैं और आपस में सामाजिक समझौता करके अपनी शक्तियों का जो समर्पण है वो किसी व्यक्ति विशेष के प्रति न करके व्यक्तियों के समूह के प्रति करते हैं। यानी जो लोग इस समाज का जो एक समूह है वो समूह एक जगह पर एकत्रित होता है और अपनी शक्तियों का जो समर्पण है वो उसी समूह के प्रति वो कर देता है, जिसको वह सामान्य इच्छा का नाम देता है। जिन शक्तियों का समर्पण व्यक्तियों ने समूह के प्रति किया था, समूह का व्यक्तिगत अंग होने के कारण या हिस्सा होने के कारण वह शक्ति उस व्यक्ति में पुनः आ गई। यानी जिन लोगों ने अपनी शक्तियों का समर्पण समूह के प्रति किया था और वे व्यक्ति समूह का सदस्य या हिस्सा होने के कारण जो शक्ति उन्होंने समूह को सौंपी थी वो शक्ति पुनः उन लोगों के पास में आ गई। और ये जो समूह को जो शक्ति सौंपी थी इसको ही एक प्रकार से रूसो सामान्य इच्छा का नाम देता है। अब देखिए कैसा संप्रभु बना, तो इसके अंतर्गत रूसो के सामाजिक समझौते के माध्यम से लोकप्रिय संप्रभु की स्थापना होती है, अर्थात शासन की शक्ति वह जनता में निहित करता है। तो ये रूसो का जो संप्रभु बना वो कैसा संप्रभु बना, वो रूसो का जो संप्रभु बना वो एक प्रकार से लोकप्रिय संप्रभु बना, क्योंकि इसमें शक्तियों का समर्पण है वो जो जनता का जो समूह है उसके प्रति किया गया है, न कि किसी व्यक्ति विशेष के समक्ष। तो एक प्रकार से ये कहा जा सकता है रूसो का जो संप्रभु है वो लोकप्रिय संप्रभु है। यदि हम थोड़ा सा पीछे यदि देखें इसकी तुलना यदि हम होब्स और लॉक से करें तो होब्स का संप्रभु कैसा था? होब्स का संप्रभु निरंकुश संप्रभु था। क्यों था? क्योंकि लोगों ने आपस में समझौता करके सारी की सारी शक्तियाँ संप्रभु को सौंप दी और उसी के आदेश हैं वो कानून हैं। तो एक प्रकार से व्यक्तियों को संप्रभु का की आज्ञा का पालन करने के लिए वो बाध्य हैं और उसका विरोध नहीं कर सकते। तो सारी की सारी शक्तियाँ संप्रभु को सौंप देने के कारण वो निरंकुश संप्रभु बना। लोक का जो संप्रभु है वो सीमित संप्रभु बना, क्योंकि उन्होंने केवल जीवन स्वतंत्रता और संपत्ति के अधिकार की रक्षा का दायित्व ही उनको सौंपा था संप्रभु को। सारी शक्तियाँ जो हैं वो संप्रभु को नहीं सौंपी गई थी। और रूसो का जो संप्रभु है वो लोकप्रिय संप्रभु है, क्योंकि इसमें व्यक्ति अपनी शक्तियों का जो समर्पण है वो एक प्रकार से लोगों के समूह के समक्ष करते हैं, न कि किसी व्यक्ति विशेष के समक्ष। तो इन्होंने एक प्रकार से लोकप्रिय संप्रभु की स्थापना की है। अब देखिए, बात करें सामान्य इच्छा का जो सिद्धांत है वो रूसो का सबसे महत्वपूर्ण सिद्धांत है और सामान्य इच्छा के साथ रूसो का नाम जुड़ा हुआ है। रूसो ने सामान्य इच्छा के अंतर्गत ये कहा स्पष्ट शब्दों में कि मनुष्य में दो प्रकार की इच्छाएँ होती हैं, एक तो यथार्थ इच्छाएँ और दूसरी आदर्श इच्छाएँ। तो सामान्य इच्छा सिद्धांत के अंदर रूसो ने ये शब्दों में बताने का प्रयास किया है कि मनुष्य के अंतर्गत दो प्रकार की इच्छाएँ पाई जाती हैं, एक तो यथार्थ इच्छाएँ और दूसरी आदर्श इच्छाएँ। यथार्थ इच्छाएँ वो इच्छाएँ होती हैं जो मनुष्य के निजी स्वार्थों की पूर्ति करना चाहती हैं। आदर्श इच्छाएँ वे इच्छाएँ होती हैं जो संपूर्ण समाज का हित या कल्याण सुनिश्चित करना चाहती हैं। तो रूसो ने कहा है कि जो आदर्श इच्छाएँ हैं उनका योग ही सामान्य इच्छा है। वो एक व्यक्ति की इच्छा भी हो सकती है, यदि वो संपूर्ण समाज का यदि कल्याण चाहती है तो वो सामान्य इच्छा होगी। कुछ व्यक्तियों की इच्छा भी हो सकती है और अनेक व्यक्तियों की इच्छा भी हो सकती है। यदि वो संपूर्ण समाज का हित या भला चाहती है तो वो सामान्य इच्छा है। तो एक प्रकार से आदर्श इच्छाओं के योग को ही रूसो ने सामान्य इच्छा कहा है। रूसो के अनुसार सामान्य इच्छा में संख्या का कोई महत्व नहीं होता। यह एक व्यक्ति की इच्छा हो सकती है, कुछ व्यक्तियों की इच्छा हो सकती है, अनेक व्यक्तियों की इच्छा हो सकती है, यदि वो संपूर्ण समाज का भला या कल्याण सुनिश्चित करती है। वाहन ने स्पष्ट शब्दों में कहा है कि रूसो की सामान्य इच्छा जो है वो होब्स का शीश कटा लेवियाथन है। ये कोटेशन महत्वपूर्ण है। अब यदि बात करें रूसो के सामान्य इच्छा सिद्धांत की विशेषताओं की, तो सबसे पहली जो विशेषता है वो है सर्वोच्चता, यानी रूसो के अनुसार यह नागरिकों पर सर्वोच्च है, उसके ऊपर कोई इच्छा या सत्ता नहीं है। तो रूसो की जो सामान्य इच्छा है वो सर्वोच्च है, अदेय है। दूसरी जो सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है सामान्य इच्छा की वो ये है, उसको वह दूसरों को शक्ति अहस्तांतरणीय है, सामान्य इच्छा का हस्तांतरण नहीं किया जा सकता। अगली जो सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है वो है अप्रतिनिधित्व। है रूसो की सामान्य इच्छा का कोई प्रतिनिधि नहीं हो सकता, क्योंकि यह संपूर्ण समाज की इच्छा है। असीमितता, रूसो की सामान्य इच्छा असीमित है, उसकी कोई सीमा नहीं है। लोक कल्याणकारी यानी सामान्य इच्छा लोक कल्याणकारी है, अर्थात सभी लोगों के हित और कल्याण की बात करती है। निरंकुशता, सामान्य इच्छा निरंकुश है, क्योंकि वह जनता को सामान्य इच्छा के विरुद्ध विद्रोह का अधिकार प्रदान नहीं करती। तो ये एक प्रकार से हमने रूसो की जो सामान्य इच्छा की विशेषताएँ हैं उनके उनके बारे में देखा, जिनमें है प्रतिनिधित्व है, असीमितता, लोक कल्याणकारी, सर्वोच्चता, अदेयता, अहस्तांतरणीयता, निरंकुशता, ये सारी की सारी रूसो की सामान्य इच्छा की प्रमुख विशेषताएँ हैं। अब देखिए, ये जो कोटेशन है, वागन या वाहन ने कहा है कि रूसो की सामान्य इच्छा होब्स का शीश कटा हुआ लेवियाथन है। इसको यदि हम देखें तो होब्स ने लेवियाथन को सौंपी है, वही निरंकुश शक्ति रूसो ने सामान्य इच्छा अर्थात नागरिकों को सौंपी है। तो इसलिए रूसो की सामान्य इच्छा का जो सिद्धांत है उसको होब्स का शीश कटा लेवियाथन कहा है। शासन प्रणालियों के संबंध में यदि हम रूसो के विचार तो रूसो ने शासन प्रणालियों का वर्गीकरण करते हुए चार प्रकार की शासन प्रणालियाँ बतलाई हैं। पहली राजतंत्र, दूसरी कुलीन तंत्र, तीसरी प्रजातंत्र और चौथी मिश्रित शासन प्रणाली। रूसो है वो प्रजातंत्र को श्रेष्ठ शासन प्रणाली के रूप में स्वीकार करता है, लेकिन इस संबंध में उसका एक आक्षेप है कि प्रजातंत्र में उत्तराधिकार की समस्या निरंतर बनी रहती है। अतः रूसो प्रजातंत्र के स्थान पर कुलीन तंत्र को सर्वश्रेष्ठ शासन प्रणाली के रूप में स्वीकार करता है। रूसो ने कुलीन तंत्र के भी तीन प्रकार बतलाए हैं, प्राकृतिक कुलीन तंत्र, वंशानुगत कुलीन तंत्र और निर्वाचित कुलीन तंत्र। रूसो उपयुक्त तीनों में निर्वाचित कुलीन तंत्र है उसको सर्वश्रेष्ठ शासन प्रणाली मानता है। यदि बात करें रूसो के कानून संबंधी विचारों की, तो इसके अंतर्गत हम देखते हैं कि रूसो के अनुसार कानून का स्रोत सामान्य इच्छा है, अर्थात रूसो के अनुसार कानूनों की अभिव्यक्ति और निर्माण सामान्य इच्छा करती है। रूसो के अनुसार सामान्य इच्छा के आदेश हैं वही कानून होते हैं। रूसो ने कानून के चार प्रकार बतलाए हैं मोटे तौर पर। पहला है संवैधानिक कानून। जिन कानूनों के माध्यम से संप्रभुता और राज्य के आपसी संबंधों का निर्धारण होता है उसको संवैधानिक कानून की संज्ञा देता है, यानी वे कानून जो संप्रभुता और राज्य के आपसी संबंधों का निर्धारण करते हैं, वो संवैधानिक कानून कहलाते हैं। दीवानी कानूनों में जिन कानूनों के माध्यम से मनुष्यों के आपसी संबंधों का निर्धारण होता है, उसको वह दीवानी कानून की संज्ञा देता है। यानी मनुष्यों के आपसी संबंधों का निर्धारण जिन कानूनों के से दीवानी कानून है। फौजदारी कानून ऐसे कानून जो मनुष्य को नियमों की अवहेलना करने पर दंडित करते हैं, वो फौजदारी कानून कहलाते हैं। प्राकृतिक कानून जो है, जिन कानूनों के माध्यम से मनुष्य सत्य असत्य, अच्छा बुरा आदि का ज्ञान प्राप्त करता है तो वे प्राकृतिक कानून हैं, वो कहलाते हैं। रूसो के जो प्रमुख विचार हैं उनके बारे में डिस्कस किया है, उनकी प्रमुख रचनाओं के बारे में डिस्कस किया है। आगे के जो हमारे वीडियो हैं वो इसी क्रम में जारी रहेंगे। धन्यवाद।